2022 के budget को पेश होए एक मिलने से जादा हो चुका है और अभी तक आपने इसके बारे बहुत सारे views, counterviews, opinions पड़ी होंगी देखे होंगी लेकिन एक particular segment है जिसके बारे में everybody in the market is coming ये कौन सा segment है और उसके stakeholders इसके बारे में क्यों इतने excited हैं पुशिश करेंगे कि आज के इस वीड stakeholders की खुशी का कारण क्या है जैसे का हम बता चुके हैं कि आज के सीडियो में बात करने वाले हैं एक particular segment की जो budget से काफी जादा खुश है और ये जो particular segment है इसका नाम है solar energy तो जितने भी stakeholders और इस field से इस segment से associated लोग है उनका ये मानना है कि इस साल का जो budget है काफी development focused है और growth focused है और यहां पर यह भी बताते हैं कि जो हमारे finance minister है निर्मला सीथा क्रमार जब उन्हें financial budget पेश किया था तब उसके बाद जो लोग की reactions आई थी सबका ये मानना था कि ये budget भारत को की future growth को ध्यान में रखते हुए पेश किया गया है खासका solar energy की space में और इससे देश का काफी सदा विकास होगा और सद में ये भी बता दे है कि हमें अपनी solar energy की manufacturing utilization capacity को बढ़ाना है तो कि that's the way forward so friends अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जहां को बताएंगे कि क्या क्या budget announcements वे इससे लिए solar energy से लेटेड आपको ये बताते हैं कि जो आज का हम वीडियो है ये प्रिजिन कर रहे हैं आपको in association with goodwill goodwill is a world leader in PV inverter as well as energy storage solution manufacturing could be ये company खाली इंडिया में operate नहीं करते है they have got a global footprint and पुरी दुनिया भर में इनका दंका बच्चता है और लोग इनकी services और उनकी quality है उससे काफी जादा इंप्रेस्ट है इसके बारे में आगे बताएंगे लेकिन फिलाल वापस आते हैं वीडियो पर बाक्स करते हैं कि य इनकी साल के budget में जो सबसे बड़ा announcement की गई थी वह ग्रेट थी PLI scheme की what is PLI scheme? PLI होती है production linked incentive plan तो उसमें basically क्या होता है कि जो भी भारत में लोग manufacturing करेंगे तो उनको एक incentives मिलते हैं इससे manufacturers भी खुश है और देश के में जो products हैं अपने अंदर ही बन रहा है यानि कि हमारी manufacturing capability भी बढ़ती है और उससे क्या होता है कि में manufacturing हो रहे हैं तो हम इदर जो चीज़े बना रहे हैं वह भार भी export कर सकते हैं यानि कि हम foreign currency भी exchange कर सकते हैं और जो इस थाल का budget था उसमें 21,500 crores का incentive plan दिया गया है solar के लिए और यह एक काफी important पहले काफी important announcement है क्योंकि इससे हमारी solar की energy needs है वो पूरी हो सकती है तो आपके दिमाब में भी question आ रहा होगा कि हमारी energy की needs कैसे पूरी हो सकती है वो इसलिए क्योंकि हमारी government उन्हें sit किया है target कि 2030 तर हमारे पास 300 gigawatts की supply हम खुद पैदा कर सकते हैं और context के आपको बता जाएं कि आज की date में हम खाली 50 gigawatts produce करते हैं और जब manufacturing भारत में होने लगेगी तो इसमें एक काफी ज्यादा push मिलेगा और growth दिखने को मिलेगी यहां पर आपको एक interesting number और बताते हैं 2022 का हमारा solar energy में जो एक main योगदान आएगा वो आएगा rooftop solar से और उसके लिए हमने हमारी government set करके रखा है 100 gigawatts का target और यह बताते है कि आज की date में अब हम खाली 40 gigawatts produce करते हैं और अगर यह solar वाला जही से हो जाए और manufacturing तेज हो जाए तो यह वाला target अराम से हम इस साल achieve कर सकते हैं और friends आगे बढ़ने से पहले आपको यह भी बता दे कि हम इतना solar कर रहे हैं कि इतना target है यह है वो है इससे फायता क्या है इससे ह अरे को चाहिए corporate होगा यह individual होगा दोनों को फायता है number one कि आपका जो एक time investment कर नहीं कि one time investment उसके बाद आपको लाताकार बार-बार return on investment मिलेगा और second corporate और individuals दोनों गर्व से बोल सकते हैं कि go green initiative में हमारा भी योगता आने फिंस आप बात कर लेते हैं जो इतनी दिर से solar की बात करें में solar में components क्या होते है तो solar में solar plant का सबसे important component रहता है inverter inverter आप ऐसे समझ लीजिए कि पूरे solar plant का दिमाग है तिल है तो यह basically क्या करता है कि जो आपके solar energy है जो सूर्य दे भंबे महरबान रहते हैं उसकी energy को direct current में convert करता है और यह direct current को हम AC में करते हैं current अब अब यह AC current होई current होती है जिससे आपके घर में fridge, AC, light, heater, geezer सब चलते हैं तो इनवर्टर भाई साब है यह काफी ज्यादा critical होते हैं एक solar plant की light के दोरान भी और साथी साथ उसकी quality ले अगर inverter में कुछ कमी रह जाए तो आपकी production भी काम हो सकती है और आपको quality भी compromise करनी अब यहां पर आपको बताते हैं इसमें बहुत सारे प्लेयर से मार्केट में सब अच्छा काम कर रहे हैं लेकिन हमने आपको पहले कामने का नाम लाए था गुडवी वह इस particular segment में काफी अच्छा काम कर रही है उनने अभी तक two million inverters sold की है वर्डवाइट और पूरी की पूर पंचाब में वहां पर उन लोग ने 10 गुडवी एच्टी 250 किलोवाट इंवर्टर लगाये थे और कंपनी उनसे काफी ज़्यादा इंप्रेस थे यह तो इनसे इंप्रेस हैं इसके इलावा भी बाकी लोग इनकी कॉलेटी से काफी ज़्यादा इंप्रेस आज के इस वीडि दूबर्यू करवाई है इंटिड्यूस करवाई है गुडवी कांपनी से जो एक जानामाला नाम है सोलर की दुनिया में और उनकी कॉलिटी काफी अच्छी है और लोग जो भी उनके कस्टमर्स हैं काफी ज़्यादा एप्रेशेट करते हैं अगर आपके गुडवी के प्रो में अपने कुर्शिंस या जो भी आपकी कुरी से लिख डालिये और वी ट्राइट टु रिस्पॉंड टु देव अग्ड़ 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 इस वीडियो में जल्दी मिलते हैं एक और ने वीडियो में तब तक लिए आप अपना ख्याड़ खेगा